How to prepare yourself for the senior system administrator job interview. Guys, I am Manjeet Rawat, your online instructor. इस क्लास में, इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आप एक सीनियर SystemAdministrator की प्रोफाइल के लिए या SystemAdministrator की प्रोफाइल के लिए किस तरीके से तैयारी करेंगे। राइट right. इस वीडियो में ए टू जेड डिस्कशन करने वाले हैं, means will try to give you the complete information. Basic से लेकर के एक्सपर्ट लेवल तक का एक्सपीरियंस हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कि अगर आप किसी भी जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं जिसकी प्रोफाइल SystemAdministrator या सीनियर SystemAdministrator हैं तो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, कौन-कौन सी बातें हैं जो आपको अपने माइंड में रखनी है। As you know that Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल पे अभी हमने रिसेंटली एक प्लेलिस्ट ऐड की थी और जिसमें हमने कोशिश की थी आपको 45 टू 48 वीडियोस हमने उस प्लेलिस्ट में ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। And that cover multiple technologies, like you know that as per the demand. अभी हम आपको डिस्क्राइब करेंगे जो ये करंट वैकेंसी है, इसमें आप देखेंगे तो कहीं मोस्टली uh, 80% जो कंटेंट हमने आपको प्लेलिस्ट में दिए है ना, वो 80% कंटेंट आपको इस जॉब डिस्क्रिप्शन में, इस वैकेंसी की जेडी में मिल जाएगा। सो, चलिए डिस्कस करते हैं। अगर आपने प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो आप प्लीज़ Teach Me Cloud के यूट्यूब चैनल पे जाओ, प्लेलिस्ट पे क्लिक करो और वहाँ पे सर्च करो how to become system administrator in 2024। आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जीरो से लेकर के एक्सपर्ट लेवल तक की, senior system administrator, junior system administrator, दोनों प्रोफाइल के लिए आ, हमारा कंटेंट मीन्स अप्लीकेबल है। अगर हमारे कंटेंट पे आप जाते हैं तो definitely you can apply for the both vacancies और बोथ प्रोफाइल। एक वैकेंसी है मेरे पास जो दिल्ली लोकेशन में कंपनी है ये, और uh, इनकी रिक्वायरमेंट मैं आपको बता देता हूँ। जो कैंडिडेट चाहिए एट इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए। इनका जो पैकेज है वो टेन लाख एल पी ए से ट्वेल्व लाख एल पी ए के बीच में है। दस से बारह लाख का ये पैकेज दे रहे हैं, ईयरली पैकेज दे रहे हैं। डिमांड क्या है उसके बारे में बात करेंगे और प्लस आप अपनी तैयारी कैसे करेंगे इस जॉब के इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए। डायरेक्टली मूव करते हैं हम अपने स्क्रीन पे अब और आपको डिस्क्राइब करते हैं कि इस जॉब वैकेंसीज के लिए आपको क्या-क्या तैयारी करनी है। सबसे पहले जो job profile है उसके बारे में, सीनियर SystemAdministrator जॉब की प्रोफाइल है। Furious computer solution private limited ये कंपनी है, दिल्ली लोकेशन, ओखला लोकेशन में अवेलेबल है। ओखला इंडस्ट्रियल एरिया के uh, पास में इसका ऑफिस है। दस लाख का पैकेज है अप्रॉक्सीमेटली, फुल टाइम जॉब है और फुल्ली डे शिफ्ट है। सेकेंड इंपॉर्टेंट पार्ट जो हमारे लिए है वो है जॉब डिस्क्रिप्शन। जेडी के अकॉर्डिंग ही आप अपनी तैयारी करेंगे। इवन आप अपने रिज्यूमे को भी जॉब डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग ही मॉडिफाई करेंगे, राइट। सो यहाँ पे देखिए टाइटल क्लियर है, प्रोफाइल क्लियर है, सीनियर SystemAdministrator. दूसरा, आठ साल का एक्सपीरियंस इनको चाहिए। जो भी बंदा अप्लाई करेगा मिनिमम एट इयर्स का एक्सपीरियंस आप जस्टिफाई कर सको कि एज ए SystemAdmin हमने काम किया है। एंड दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि ये जो की एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि जो इंटरव्यू में क्वेश्चन पुटअप होंगे ना वो इन्हीं के थ्रू पूछे जाएंगे।
अबाउट द स्किल्स वो सेकेंडरी मैटर होता है, लेकिन जब भी आप किसी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करते हैं या आपको जॉब इंटरव्यू कॉल रिसीव होता है, so you must need to check all the information about the company. ठीक है, आप जिस भी कंपनी के लिए अप्लाई कर, कर रहे हैं या जिस भी कंपनी से आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आई है, उस कंपनी के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है। सारी information in the sense at least वो कंपनी टास्क क्या परफॉर्म करती है, राइट, सिचुएटेड कहाँ पे है, कितनी ब्रांचेस हैं, बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन। 20 से 25 सेकंड का टाइम लगेगा। 20 से 25 सेकंड में आपको उस कंपनी के बारे में डिस्क्राइब करना है कि ये यहाँ इस लोकेशन पे सिचुएटेड है। सेकंड, इस कंपनी का काम है आउटसोर्सिंग करना, टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं, बहुत सारे क्लाइंट्स हैं, राइट, और इनकी जो कोर टेक्नोलॉजीज है, विंडोज सर्वर है, वीएमवेयर है, क्लाउड है, मेलिंग सर्विसेज हैंडल करती है, एक्सचेंज सर्वर सर्विसेज हैंडल करती है, लाइक that, मतलब बेसिक्स है। ये पहला स्टेप आपको तैयार करना है जब भी आप इंटरव्यू के लिए तैयार, इंटरव्यू के लिए आ, जाते हैं या फिर किसी कंपनी के लिए अप्लाई करते हैं। कंपनी के बारे में आपको 10% इंफॉर्मेशन एटलीस्ट उस टाइम के लिए, इंटरव्यू के टाइम के लिए आपको तैयार करके रखनी है। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट जो आपका रिज्यूमे है, you know that कि रिज्यूमे आपका पहले से शॉर्ट लिस्ट, शॉर्ट लिस्ट हुआ है, तभी आपको कॉल रिसीव हुई है। सो, उस केस में जब आपको जब आपका रिज्यूमे शॉर्ट लिस्ट हुआ है और आपको जॉब इंटरव्यू के लिए बुलाया जा रहा है, so you just need to go through the job description and responsibility. अब आप इसमें देखिए, सबसे पहला पॉइंट इन्होंने मेंशन किया है server management. So server management में बहुत ज़्यादा डिस्क्राइब इन्होंने नहीं किया, बस installation, maintenance, physical server, virtual server, है ना, ये सारी इन्फॉर्मेशन इन्होंने प्रोवाइड कर रखी है, क्योंकि you know that possible नहीं, नहीं है कि सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जॉब डिस्क्रिप्शन में शेयर की, की जा सके या ऐड की जा सके। सो, ऐसी कंडीशन में जहाँ पे सर्वर की बात आती है, 99% आपको ADDS के बारे में टास्क परफॉर्म करना आना चाहिए। You must need to go through the all services related to the Active Directory, like how to install Active Directory, what is AD, uh, what are the database file for the Active Directory, FSMO roles क्या होते हैं AD के अंदर, रेप्लिकेशन क्या होता है AD का, कैसे हम इंट्रा साइट और इंटर साइट रेप्लिकेशन परफॉर्म करते हैं, कमांड्स आपको याद रखनी है, जितने भी FSMO roles होते हैं उनको तैयार के रख, करके रखना है, डीएनएस क्या होता है, डीएनएस का इंप्लीमेंटेशन क्या होता है। ये एक पूरा का पूरा आप एक लिस्ट तैयार करेंगे कि सर्वर में जो पॉसिबिलिटीज़ है क्वेश्चन की, इंटरव्यूअर जो आपसे क्वेश्चन पुटअप करेगा वो एडी के कंप्लीट पार्ट कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है। इंस्टॉलेशन हो और, या फिर एफएसएमओ रोल्स हो या रेप्लिकेशन तैयार करने की बात हो, यूज़र की बात हो, कंटेनर्स की बात हो, I am talking about the OU, site create करने की बात हो, या फिर आपका एडीसी कॉन्फ़िगर करना है या आरओडीसी कॉन्फ़िगर करना है या जीसी, एडी से जुड़े सारी सर्विसेज आपको तैयार करनी है। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट, इंस्टॉलेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। They will definitely ask you कि आपने कौन से सर्वर मॉडल पे काम किया है।
Got it what I am saying? हम नॉर्मली वीएमवेयर वर्कस्टेशन इस्तेमाल करके, राइट, विंडोज सर्वर 2016 इंस्टॉल कर लिया, 2022 इंस्टॉल कर दिया, 19 इंस्टॉल कर दिया, बट ये हमारी प्रैक्टिस के लिए है, राइट। ये आपका जस्टिफाई नहीं करेगा कि आपने सर्वर पर टास्क परफॉर्म किया है। Even you you know very well about the all features related to the Active Directory, but ये जस्टिफाई कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होगा जब तक आप मॉडल नहीं बताएंगे कि मैंने डेल के ईएमसी सर्वर पे काम किया है, एचपी के एक्सवाईजी मॉडल पे काम किया है, एसर के मॉडल पे, इस मॉडल पे काम किया है। Because what exactly happen, company आपको हायर कर रही है फिजिकल सर्वर को हैंडल कराने के लिए, right. Your responsibility to take care the physical server जो भी उन्होंने मेंशन कर रखा है। ज़्यादातर जो मॉडल्स होते हैं सिमिलर होते हैं, बहुत ज़्यादा गैप नहीं होता, डिफरेंट नहीं हो, डिफरेंसेस नहीं होते हैं। बायोस अलग हो सकता है बट उसके अंदर के जो फीचर्स हों वो लगभग एक तरीके का काम करते हैं। अब आपको हार्डवेयर की अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए, दो तीन मॉडल नंबर आपको क्लियर कर लेने हैं, उसके स्पेसिफिकेशन को निकाल लेना है, कॉन्फ़िगरेशन को निकाल लेना है कि अगर हम डेल का ये वर्जन बोलते हैं या एचपी का ये मॉडल बोलते हैं तो उसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, सिक्सटी फोर की रैम होगा, राइट, एसएसडी होगी उसमें, U E F I BIOS supported होगा, हार्डवेयर रेड सपोर्टेड होगा, I L O port होगा या I D rack port होगा, राइट। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको कलेक्ट करके रखनी है। सेकंड, इन्होंने डिमांड की है कि हमारे इंजीनियर को जो भी हम हायर करेंगे उसको वीएमवेयर एडमिनिस्ट्रेशन का भी नॉलेज होना चाहिए। बहुत बेसिक है। प्लेलिस्ट में हमने क्लियरली मेंशन किया है आज के डेट में सीनियर system administrator की जॉब अगर हमें पानी है तो we must need to prepare our self for server, Active Directory, Office 365, right. We must need to know about the virtualization part, चाहे वो हाइपरवाइजर का हो या फिर हमारे E S X I vSphere का, we sphere की इंफॉर्मेशन हो। बहुत कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए आपको। E S X I install करना, ई एस एक्स आई के अंदर वी एम क्रिएट करना, वी सेंटर को एक्सेस करना, वी सेंटर को एक्सेस करके उसके जो फीचर्स रहते हैं लाइक एच ए हो गया, डी आर एस हो गया, या इस तरीके के टास्क आपको थोड़े बहुत आने चाहिए। बहुत ज़्यादा नॉलेज की रिक्वायरमेंट नहीं है इंटरव्यू के लिए, आपके पास वर्चुअलाइजेशन का आइडिया होना चाहिए। नैस एंड सैन मैनेजमेंट, अगर कंपनी ने वर्चुअलाइजेशन इन्वायरमेंट में सेटअप किया है और बहुत सारे सर्वर लगा रखे हैं तो डेफिनेटली उन्होंने शेयर स्टोरेज भी कॉन्फ़िगर कर रखा है। सैन और नैस में किसी एक टूल को आप प्रेफरेंसेस ले लो, किसी भी एक टूल के पास के बारे में आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। वीम बैकअप की नॉलेज कलेक्ट कर लो, नेट ऐप की नॉलेज कलेक्ट कर लो या ओपन फाइलर की। एटलीस्ट आप बोल सकें कि मेरे पास स्टोरेज से रिलेटेड ये वाले टूल पे मैंने काम किया है, I am able to configure SAN storage, NAS storage, RAID system, file system का अच्छा खासा आइडिया है, I am able to manage it. ठीक है।
यूनिफाइड कम्युनिकेशन मीन्स जो नेटवर्क से रिलेटेड चीज़ें, जैसे वाइप हो गया, वॉइस ओवर आईपी एड्रेस, जो टेलीफोन आईपी फ़ोन्स होते हैं उनको कॉन्फ़िगर करना, उनको कनेक्ट करने की इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। थोड़ा बहुत ट्रबल शूटिंग का पार्ट कि नेटवर्क नहीं आ रहा है या उसमें डायल नहीं आ रहा है तो किस तरीके से रिजॉल्व करेंगे, केबल कौन सा लगता है, केबलिंग कैसे करते हैं, बेसिक सा आइडिया आपको कंटिन्यू कर, कैरी करके जाना है। एक्टिव डायरेक्टरी मैनेजमेंट का separate part, operating systems for server operating system, server के जितने भी मॉडल हैं, जितने भी वर्जन हैं, 2008 से लेकर के 2022 तक के बीच में जो भी गैप है छोटे मोटे, उस गैप को आपको क्लियर कर लेना है कि हाइपरवाइजर विद सर्वर 2008, हाइपरवाइजर विद 2016 और 2022 में क्या डिफरेंसेस हैं। डन, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। टीम लीडरशिप एंड मैनेजमेंट, ये थोड़ा सा आपका kind of I T I, I T I L का पार्ट आ जाता है, राइट, या प्रिंस सर्टिफिकेट के अंतर्गत आ जाता है कि आपको एटलीस्ट थोड़ा सा टीम हैंडल करना आनी चाहिए, क्योंकि जो आपके जूनियर SystemAdministrator होंगे या नॉर्मल SystemAdministrator होंगे उनको आप गाइड कर सको, उनको आप आ, अच्छे से मैनेज कर पाओ, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मीन्स इस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Senior SystemAdmin is responsible to take care the junior system administrator या system administrator. Again document and reporting वो नॉर्मल है ही है। टेक्निकल सपोर्ट में आपका आइडिया होना चाहिए कि आपने लाइक एज ए सर्वर पे काम किया है, सैन पे काम किया, नैस पे काम किया, वीएमवेयर का बैकअप, वर्चुअल मशीन का बैकअप, सर्वर का बैकअप, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। दूसरा सर्टिफिकेशन, यस मैंडेटरी होता है, मतलब अगर आपके पास सर्टिफिकेशन है तो डेफिनेटली आपकी प्रायोरिटी थोड़ा सा बढ़ जाएगी। अगर आपके पास वीएमवेयर का सर्टिफिकेट है, अगर आपके पास एमसीएसए का सर्टिफिकेट है या लेटेस्ट वर्जन AZ 800 का सर्टिफिकेट है, तो कहीं ना कहीं आपका रिज्यूमे या आपके सीवी या आपका आपको लाइक ज़्यादा वैल्यू दी जाएगी, because you know that certificate का मतलब है definitely you are serious about your job profile, you are serious about your domain, ठीक है ना। सो, ये सारी इन्फॉर्मेशन है आपके पास, आप चाहो तो इस वैकेंसी पे अप्लाई कर सकते हो। तैयारी कैसे करनी है वो मैंने आपको थोड़ा सा हिंट दे दिया, गाइड दे दिया है कि आप पहले कंपनी के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन निकालोगे प्रॉपर तरीके से, क्या करती है क्या नहीं करती। दूसरा टेक्निकल स्किल, वीएमवेयर का पार्ट, एक्टिव डायरेक्टरी का पार्ट, सर्वर हार्डवेयर का पार्ट, ये सभी को कंबाइन करके आपको जाना है। So guys this is the information about the vacancy, और हम कोशिश करेंगे कि वीक बेसिस पे आपको दो से तीन वैकेंसीज ऐसे शेयर करें और हेल्प करें टू गेट अ जॉब। अभी हमने सीनियर SystemAdmin पे बात की है, डेवऑप्स पे बात करेंगे, will also discuss about the Azure and cloud technologies. So आज के लिए इतना ही। Do subscribe your on Teach Me Cloud YouTube channel.